Hello friends, welcome back to my channel. देखिए, आज हम बनाएँगे इडली और सांभर। तो इडली के लिए मैंने यहाँ पर ये सूजी ले ली है। सूजी हमारी ढाई सौ ग्राम है। और जितनी फ्रेंड्स हमारी सूजी होती है, उससे आधा हमें दही डालनी होती है। मैंने इसमें एक चम्मच नमक ऐड कर दिया है। और देखिए मैंने एक कप ये दही ऐड कर दी है। दो कप सूजी है, एक कप मैंने दही ऐड कर दी है।
रात को कब रात को वन टू हट छोटी।
इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे नमक और दही को डालकर। इसी तरीके से सबको फेंट कर अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर उसके बाद जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा फ्रेंड्स तो हमें इसमें पानी ऐड कर लेंगे। देखिए अब मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है ये। तो अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको अच्छे से, देखिए अब इसमें हमने आधा कप ये पानी डाला और अच्छे से हमें इसे फेंट लेना है, मिक्स कर लेना है।
एक चोटी को छोड़ना।
इसी तरह से
मेरे बाल मैंने
सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है बहुत अच्छे से। अभी हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे इसमें, देखिए
तू तू काले मेंटल और मैं तो बालिया
थोड़ा सा पानी और डाल दिया है, देख सकते हैं आप। और इसमें पानी फ्रेंड थोड़ा थोड़ा कर कर ही डालना है, सबको एक साथ नहीं डालना है। अब हमें इसे खूब अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसमें देखिए अभी थोड़ा सा पानी और डलेगा फ्रेंड्स, इसे अच्छे से मिक्स कर कर। अभी ये बहुत ज़्यादा थिक है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा है, इसलिए अभी इसमें अच्छे से इसको हम मिक्स करके थोड़ा सा पानी और डालेंगे, अच्छे से फेंट लेंगे बढ़िया करके एकदम।
उन्होंने कुछ पढ़ाई की वीडियो बनाएँगे। हाँ बता बनाएँगे हाँ बता बनाएँगे बनाएँगे।
देखिए थोड़ा सा पानी मैंने और डाल दिया है, एक दो घूंट के करीब, आधा कप के करीब।
बता दे बनाना नहीं।
अब हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे और खूब अच्छे से फेंट कर हम इसे फ्रेंड्स 20-25 मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे, जिससे कि जो ये हमारी सूजी है वो अच्छे से फूल जाए। फूली फूली सूजी जब भी हमारा बैटर अच्छे से फूल जाएगा तो हमारी इडलीज बहुत अच्छे से बनकर रेडी हो जाएंगी।
पागल जा पागल जा रही है।
देखिए इस तरह से ये देखिए मैंने एक घूंट के करीब और पानी डाल दिया है इसमें, क्योंकि हमें बैटर अभी बहुत ज़्यादा थिक लग रहा है।
कौन यहाँ कौन यहाँ
और अब ये देखिए बिल्कुल अच्छे से, बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसे ढककर, मैंने आपको बताया 20-25 मिनट के लिए रेस्ट पे रख दूंगी इसको।
चौबीस चलता गाने पे। देखते हैं क्या कर रहा है। बाय।
इतनी देर में ये हमारी सूजी अच्छे से फूल जाएगी। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर ये मैंने सांभर बनाने के लिए कुछ सब्जियों को कट कर लिया है।
बेटा यार तो तो ऐसे करती है तो तो चली जाएगी अभी। अभी तो चली जाएगी।
इसमें ये देखिए मैंने काशी फल लिया है, ये बैंगन ले लिए हैं
फिर अभी तो चली जाएगी। ये अब इसका आया तेरे पापा चल बोले अरे बकर बकर।
अभी।
और ये एक लौकी को कट कर लिया था छोटी सी, थोड़ी सी चार छः हरी मिर्च और ये प्याज मोटी मोटी इस तरह से कट कर लेनी है और ये चार पांच टमाटर कट कर लेने हैं।
और ये एक टुकड़ा मैंने फ्रेंड्स कांशी फल का और ये मैंने अरहर की दाल को भिगो दिया है पहले से ही। ये जो हमारी फ्रेंड्स सारी सब्ज़ियाँ हैं ढाई ढाई सौ ग्राम या तीन तीन सौ ग्राम के आसपास हैं। इन सारी सब्जियों में हमें कम से कम डेढ़ सौ ग्राम के करीब हमें अरहर की दाल डालनी है, जो मैंने अभी आपको दिखाई थी। अब ये सारी सब्ज़ियाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं इसमें डालकर कुकर में उबलने के लिए रख दूँगी। सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर देना है और जो हमने दाल भिगो कर रखी है, उस दाल को भी ये सारी सब्ज़ियाँ इसमें कुकर में करके हमें मिक्स करके अच्छे से पकने के लिए रख देनी है। ये देखिए, सारी सब्जियों को हमने फ्रेंड्स रख दिया है, कुकर के अंदर डाल दिया है। अब मैं इसमें जो हमने दाल भिगोई थी फ्रेंड्स, दाल को ऐड कर रही हूँ। देखिए, जो अरहर की दाल को हमने पच्चीस, बीस पच्चीस मिनट के लिए भिगो दिया था, उसको भी डाल दिया है इसमें। और ये सारी चीज़ें मिक्स करके इसमें नमक और और इसमें हम कम से कम आधा गिलास के करीब पानी डालेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने आधा गिलास इसमें पानी डाल दिया है। इसे अच्छे से मिक्स करके देखिए आधा गिलास और डाल दिया है। और अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जितनी भी जो भी दाल थी सारी दाल डाल दी है, सारी सब्ज़ियाँ डाल दी हैं इसमें अब हमने। देखिए गैस ऑन कर दिया है हमने, फुल फ्लेम करना है हमें फ्रेंड्स, क्योंकि हमें सब्जियों को उबालना है अच्छे से। चार से पाँच सीटी लेनी है, एक चम्मच ही हम नमक डाल देंगे। नमक हमें अभी फ्रेंड्स थोड़ा ही डालना है, क्योंकि जब हम इसका छौंका बनाएँगे, तैयार करेंगे और जब भी हमारी सारी सब्ज़ियाँ उबल कर अच्छे से रेडी हो जाएँगी तो हम इसमें नमक थोड़ा सा तब और ऐड कर देंगे। फिर जब हम छौंका लगाकर सांभर तैयार करेंगे, जब भी हमें नमक ऐड करना होता है, इसलिए थोड़ा सा नमक डालना है, जिससे कि हमारी सब्ज़ियाँ फीकी फीकी ना उबलें। ये देखिए फ्रेंड्स, जो हमें इडली की स्टफिंग करनी है, हमें stuffed idli बनानी है, उसके लिए ये हमने सारी चीज़ें रेडी कर ली हैं। ये मसाले ले लिए हैं और ये प्याज को कट कर लिया है मैंने। ये दो बड़े प्याज को बारीक बारीक कट कर लिया है, ये हरा धनिया कट कर लिया है इसमें। और यहाँ ये थोड़ी सी बारीक बारीक हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक को हमने कट कर लिया है। चार छः इसमें हरी मिर्च हैं, एक डेढ़ इंच का अदरक का टुकड़ा। और ये देखिए सूखी लाल मिर्च और ये हल्दी ले ली है मैंने फ्रेंड्स। ये थोड़ा सा गरम मसाला ले लिया है और ये नमक है स्वाद अनुसार। और यहाँ ये मैंने थोड़ा अमचूर लिया है और ये हमने अजवाइन ली है पिसी हुई।
अब इन सारी सब्जियों से हमें देखिए इस तरह से ये हमें यहाँ पे पैन गरम कर देना है। पैन में हमने घी गरम कर लिया है फ्रेंड्स। रिफाइंड ऑयल या सरसों का तेल आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमने फ्रेंड्स देसी घी लिया है, अगर आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने देखिए इसमें राई राई चटकाने के लिए डाल दिया। हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, राई चटक चुकी है। अब राई डालने के बाद देखिए इसमें जब ये अच्छे से इसके दाने चटक जाएंगे तो अच्छे से चला लेंगे इसको। बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है फ्रेंड्स, ऑयल को मीडियम फ्लेम कर देना है। और एक ज़रूरी बात फ्रेंड्स, जब आप तड़का लगाते हैं, तेल को हम अच्छे से पका लेते हैं तो उसके बाद नहीं फ्रेंड्स हमें गैस को बंद कर देना ही सही रहता है, क्योंकि कभी-कभी आग लग जाती है। देखिए अब हमने राई के बाद इसमें ये प्याज डाल दी है जो मैंने बारीक कट कर ली थी। इसको हल्का सा हमें गोल्डन फ्राई करना है, बस बहुत लाइट फ्राई करना है फ्रेंड्स, जो इसका प्याज का कच्चापन निकल जाए हमें। बस थोड़ा थोड़ा सा ही चार पाँच मिनट में हमें हल्का हल्का सा बस गोल्डन कलर आने लगे इसका। देखिए बस इतना ही फ्राई करना है हमें। देखिए अच्छे से फ्राई हो रही है इसमें हमारी प्याज। सबसे पहले हमने इसमें राई डाली थी, फिर हमने इसमें प्याज ऐड कर दी है फ्रेंड्स। उसके बाद देखिए देखिए प्याज अच्छे से हो चुकी है। अब इसमें मैं ये अदरक और हरी मिर्च डाल दूँगी। इनको भी हमें दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है, इस प्याज के साथ फ्राई कर लेना है। दो चार मिनट के लिए करना है फ्रेंड्स, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बस इसका हल्का सा कच्चापन निकल जाए अदरक का और हरी मिर्च का। दो चार मिनट में अच्छे से फ्राई हो जाएंगी ये इसके प्याज के साथ। और देखिए अब ये जो हमने मसाले लिए थे इसमें सारे मसाले ऐड कर देने हैं। सब मसालों को हम इसमें डाल देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। ये हमारी इडली की स्टफिंग तैयार हो रही है फ्रेंड्स, और हमने इसके लिए पहले से ही आलूओं को उबाल कर अच्छे से मैश करके रख लिया था। अब हम इसमें ये आलू डाल देंगे। देखिए इन्हें आलूओं को उबाल कर अच्छे से मैश करके रख लिया था।
अब इसमें इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे आलूओं को। बहुत ही अच्छी स्टफिंग बनती है फ्रेंड्स ऐसे। इस भुर्ते को फ्रेंड्स आप परांठे वगैरह भी बना सकते हैं इसके किसी भी रोटी के साथ भी यूज़ कर सकते हैं साइड से इसको। इसकी आप फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस आलू की स्टफिंग जो ये हम बना रहे हैं इडली के लिए, इसके आप सैंडविच वगैरह भी बना सकते हैं। इसे आप ब्रेड पकौड़ा में भी इस रेसिपी को यूज़ कर सकते हैं। ये जो हमारी स्टफिंग है, ये जो हमने अपना भुर्ता तैयार करा है इडली के लिए, ये वैसे इस टाइम तो यहाँ हमने इडली के लिए अपना ये भुर्ता तैयार करा है। ये जो हमारी स्टफिंग है बहुत ही टेस्टी लगता है ये। इस तरीके से आप बनाएँगे तो फ्रेंड्स और बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है ये। आप भी एक बार ज़रूर बनाना फ्रेंड्स, बच्चों को तो ऐसी चीज़ें बहुत पसंद होती हैं। घर में जब छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो उन्हें नई नई डिशों की डिमांड करते हैं वो। बच्चों के बर्थडे वगैरह पर कोई पार्टी हो तो बच्चे ऐसी ही चीज़ों की फरमाइश करते हैं। ये बहुत ही अच्छी डिश है, बहुत ही अच्छी stuffed इडलियाँ हैं। अगर आप इन्हें चाहें तो फ्रेंड्स इन इडलीज़ को आप बिना सांभर के भी खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी इडली बनती है। देखिए अब इसमें हमने ये गार्निश के लिए हरा धनिया डाल दिया है, जिसे हमने पहले से ही कट कर कर अच्छे से धोकर वॉश करके रख लिया था फ्रेंड्स। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है इसमें ये स्टफिंग में हरा धनिया डालने के बाद कितने अच्छा देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। तो सोचिए फ्रेंड्स खाने में कितना टेस्टी होगा ये। अभी हमारी स्टफिंग बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। अब हम इसे फ्रेंड्स तैयार हो गई है। अब हम इसे एक प्लेट में कर कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। ऐसे करने से देखिए फ्रेंड्स ये हमारा ठंडा हो जाएगा। गैस मैंने बंद कर दिया है। ये देखिए हमारा इडली का बैटर है फ्रेंड्स, जिसे मैंने रेस्ट पे रख दिया था। अब इसमें एक चीज़ और है फ्रेंड्स, जब हमें अभी हमारी इडलियाँ बनानी है तो जो हमारा बैटर था वो सारा बैटर मुझे अभी यूज़ नहीं करना है, तो मैंने इसमें से आधा बैटर निकाल दिया है। देख सकते हैं आप ये कितना थिक हो गया है, सूजी अच्छे से फूल चुकी है। तो हमने थोड़ा सा ही बैटर निकाला है, जितनी कि मुझे अब इडलीज़ बनानी है उसे हम अच्छे से पानी डालकर फेंट लेंगे बहुत अच्छे से।
इतने अच्छे से, बहुत ही अच्छे से फेंट लेना है। जो ये हमारी सूजी है, फूल चुकी है बहुत अच्छे से। इस तरीके से देखिए थोड़ा सा पानी और डालेंगे। हमें फ्रेंड्स इसमें पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है, एक साथ पानी नहीं डालना है। जितनी ज़रूरत है इतना इतना हम डालेंगे। अगर हम पानी ज़्यादा डालेंगे तो फ्रेंड्स पानी ज़्यादा भी हो सकता है, इसलिए थोड़ा थोड़ा डालने में ही फ़ायदा है। और बहुत अच्छे से फेंट लेना है इसे। जितना आप फेंटेंगे इसे आपकी फ्रेंड्स इडलियाँ इतनी ही अच्छी बनकर तैयार होंगी। और अब देखिए फ्रेंड्स इसमें हमें बेकिंग सोडा डालना है। और फ्रेंड्स एक चीज़ और देखिए, मैं इसमें आधा चम्मच डाल दूँगी, छोटा चम्मच है हमारा। अगर आपके पास फ्रेंड्स बेकिंग सोडा नहीं है तो आप फ्रेंड्स अगर इसमें चाहें तो इनो भी डाल सकते हैं। मैं इनो नहीं डालती हूँ, मैं इसमें बेकिंग सोडा ही डालती हूँ, मेरी बहुत अच्छे से बन जाती हैं। वो ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो बेकिंग सोडा डालें या इसमें इनो डालें। और देखिए मैंने सोडा डालने के बाद बहुत अच्छे से इसको फेंट लिया है। देखिए इसमें बबल्स आने शुरू हो गए हैं, देख सकते हैं आप बहुत अच्छे से हमारा ये बैटर बनकर रेडी हो चुका है। अब हम अपनी इडलीज बना सकते हैं। इसी तरह से आपको भी रखना है। देखिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने कैसा रखा है, कितना थिक है ये। बहुत ज़्यादा ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है। इसी तरह से रखना है इस बैटर को। और देखिए ये जो हमारी स्टफिंग थी वो ठंडी हो चुकी है। अब हम इसकी छोटी छोटी टिक्की बना लेंगे। ये हमने स्टफिंग के लिए बनाई थी इडलीज़ के। इस तरीके से हाथों पे ऑयल लगाकर छोटी छोटी सी टिक्की बना लेंगे हम स्टफिंग के लिए। बहुत इजीली बन जाती हैं फ्रेंड्स, इससे बहुत ही टेस्टी इडलियाँ बनती हैं। ये हमारी stuffed idli बहुत ही टेस्टी बनेंगी। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, छोटी छोटी सी बना लेंगे फ्रेंड्स। और ठंडा होने के बाद ये देखिए काफ़ी थिक हो जाता है। अभी हमारा थोड़ा गर्म है, इसलिए अभी ऐसा लग रहा है आपको देखने में, नहीं तो इस तरह से हो जाता है जैसे कि हमने फ्रिज में रख दिया। देखिए अब हम इसकी छोटी छोटी गोलियाँ बनाकर इस तरह से छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाकर रख लेंगे हम सारी स्टफिंग के लिए। ऑयल फ्रेंड्स हमें हाथों पर इसलिए लगाना है जिससे कि ये स्टफिंग हमारे हाथ पर बिल्कुल भी ना चिपके और बहुत अच्छी अच्छी छोटी छोटी टिक्कियाँ बनकर हमें तैयार कर लेनी है बहुत सारी एक साथ, जितनी भी हम सारी बनाकर एक साथ तैयार करके रख लेंगे। और देखिए यहाँ ये मैंने अपने स्टैंड इडली के लिए तैयार कर लिया है, इसको हम ग्रीस कर लेंगे अब तेल से अच्छे से। अगर हम इसमें ऑयल नहीं लगाएंगे तो फ्रेंड्स हमारी इडली चिपक सकती हैं, इसलिए ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है। और बहुत ज़्यादा नहीं लगाना, बस हल्का हल्का सा हमें ग्रीस करना है जिससे कि हमारी इडली इसमें चिपके ना, निकालने में आसानी रहे। देखिए ये हमारी स्टफिंग के लिए मैंने छोटी छोटी टिक्कियाँ बना ली हैं। अब पहले हम इसमें एक चम्मच बैटर डालेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद हम अपनी स्टफिंग रखेंगे इसके अंदर। सारी मैंने इसमें एक एक चम्मच ऐसे ही डाल लेना है पहले, फिर उसके बाद में इसमें स्टफिंग डालूंगी। स्टफिंग डालने के बाद फिर से हम एक एक चम्मच ऊपर से इस बैटर को डालेंगे। इस तरह से हमारी stuffed इडलियाँ बनकर रेडी हो जाएंगी। ये देखिए इस तरह से आपको भी इसी तरह से करना है फ्रेंड्स। छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाकर हम इसमें रख देंगे। ये फ्रेंड्स मेरा स्टैंड छोटा है मेरे पास, आप थोड़ा बड़ा वाला स्टैंड लेंगी तो और भी ज़्यादा बड़ी बड़ी इडलियाँ बन जाएँगी। इसी तरह से देखिए, पहले हमने इसमें बैटर डाला, फिर हमने इसमें स्टफिंग रखी है जो हमने छोटी छोटी टिक्कियाँ बना ली थी उसके ऊपर फिर से हमें इसी तरह से बैटर अच्छे से कवर कर देना है। जो ये हमने स्टफिंग रखी है इसको अच्छे से कवर करना है, जिसमें टिक्कियाँ रखी हैं आलू की बनाकर स्टफिंग की इस तरह से अच्छे से कवर कर देना है। पूरा स्टैंड हमें इसी तरह से तैयार कर लेना है फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छी, बहुत ही स्वादिष्ट इडलियाँ हमारी बनकर रेडी होने वाली हैं। और इन्हें इडलीज़ को बनाने में टाइम नहीं लगता है फ्रेंड्स, ये हमारी दस मिनट में स्टीम हो जाती हैं। पूरा स्टैंड देखिए फ्रेंड्स, मैं इसी तरह से तैयार कर लूँगी। दिखा चुकी हूँ मैं आपको किस तरीके से रखना है। पहले तो थोड़ा बैटर डालना है। देखिए पूरा स्टैंड मैंने रेडी कर लिया है। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारे सुराग हैं इसको इस तरह से रखना है स्टैंड को कि सुरागों के ऊपर आनी है ये वाली इडलीज़। इडली के ऊपर इडली ना आए, जिससे कि इन्हें अच्छे से भाप लग सके। देखिए यहाँ मैंने कुकर में आधा गिलास पानी डाल कर रख दिया था और ये अच्छे से पक चुका है पानी। कुकर हमारा फ्री हीट हो चुका है। अब हमें स्टैंड को इसमें रखकर इसका ढक्कन लगाएँगे और ढक्कन लगाने के लिए फ्रेंड्स हमें कुकर की ढक्कन की रबड़ और सीटी दोनों को निकाल देना है और 10 मिनट में ये हमारी रेडी हो जाएँगी इडली। देखिए मैंने इसमें कुकर का ढक्कन नहीं लगाया फ्रेंड्स, इसमें मैंने प्लेट ढकी। आप चाहें तो प्लेट भी ढक सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि कुकर का ढक्कन ही लगाएँ। और देखिए हमारी इडलीज कितनी अच्छी फूली फूली बनकर एकदम रेडी हो चुकी हैं। अभी मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। देखिए किसी भी चीज़ से आप चेक कर सकते हैं। देखिए इस पर कोई बैक्टर चिपका हुआ बिल्कुल भी नहीं है। इसका मतलब हमारी इडली बहुत अच्छे से रेडी हो चुकी हैं। कितनी अच्छी फूली फूली जालीदार हैं। देखिए आप इसमें जाली कितने अच्छे से बन चुकी है, देख सकते हैं आप। ये देखिए पूरा स्टैंड मैंने निकाल लिया। और जब फ्रेंड्स ठंडा हो जाए इसको इडलीज़ को हमें स्टैंड में से जब निकालना है, अगर आप गरम-गरम निकालेंगे तो निकालने में थोड़ी दिक्कत होगी, थोड़ा सा स्टैंड पे चिपकी रह जाती है। और ये तो कोई बात नहीं, देखिए फिर भी मैंने निकाल ली है। अभी ये गर्म है, ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ है आपको दिखाने के लिए। और फिर बच्चे भी मांग रहे हैं खाने के लिए भी, काफ़ी टाइम हो चुका है मुझे, मैं थोड़ा लेट भी हो गई हूँ। ये देखिए अभी ये बिल्कुल ठंडा हो चुका था तो देखिए कितनी ईजिली निकल आई है हमारी इस ये देखिए इसमें कितनी अच्छी जाली बन चुकी है, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इडलीज बनकर तैयार हो गई हैं। ये stuffed इडलियाँ बहुत ही टेस्टी लगती हैं।
फ़िलहाल तो देखिए मैंने अभी सांवर तैयार नहीं करी है फ्रेंड्स, ये इडलीज़ मैंने देखिए, आप देखें मैं तोड़ के दिखाऊँगी आपको इस तरह से। देखिए कितनी खूबसूरत लग रही हैं देखने में भी। इसे हम फ़िलहाल यहाँ देखिए मैंने सॉस रखी है, ये केचप रखा है, इसके साथ भी हम यूज़ कर सकते हैं। बच्चों को बहुत ही टेस्टी लगती है, हम इसे बिना सांवर के भी यूज़ कर सकते हैं। सांवर का देखिए मैंने यहाँ पर जो रख दिया था सारा सब कुछ, सारी सब्ज़ियाँ डालकर उबालने के लिए दाल वगैरह ये अच्छे से सारी सब्ज़ियाँ गल कर रेडी हो चुकी हैं। हम इन्हें अच्छे से मैश कर लेंगे। अब इन्हें मैं मैशर से मैश करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स आपको। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो हम चम्मच की हेल्प से भी कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा एक चम्मच ये मैंने इसमें सांवर मसाला डाल दिया है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ मैंने ये कढ़ाई रख दी है, गैस ऑन कर दिया है फ्रेंड्स मैंने। इसमें मैंने दो चम्मच ऑयल डाला है और सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी ऑयल गरम करके अच्छे से इसमें डालने हैं हमें सबसे पहले ये सरसों के दाने। जब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो ये सरसों के दाने देखिए अब हम इसमें डाल देंगे। और ये देखिए चटकने स्टार्ट हो गए हैं फ्रेंड्स सरसों के दाने। सरसों के दाने या राई कुछ भी डाल सकते हैं। मैंने देखिए फ्रेंड्स करी पत्ता डाल दिया है और ये मेथी के दाने डाल ले लिए हैं कुछ। जो हमारी मेथी होती है, दानेदार मेथी है, मैंने वो लिए हैं मेथी के दाने। पहले मैंने इसमें सरसों डाली है, फिर मैंने इसमें करी पत्ता डाला है और फिर मैंने इसमें मेथी दाना डाला है और उसके बाद हम तीन से चार इसमें सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। और जो हमने करी पत्ता डाला इससे तो बहुत ही अच्छी खुशबू आती है, बहुत अच्छी सांवर बनकर रेडी होने वाली है। देखिए फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप फ्रेंड्स, सारी चीज़ें इतने से बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। देखिए मिर्ची हमारी कितनी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। और देखिए अब मैंने इसमें जो हमारी सब्ज़ियाँ थी वो सब्ज़ियाँ डाल दी हैं तड़के में। और यहाँ ये मुझे इमली का पानी डालना है फ्रेंड्स। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई कि हमें इसमें इमली के, इमली को भिगो दिया था मैंने इसमें ये सौ ग्राम इमली ले ली थी मैंने, उनको अच्छे से भिगो दिया था और उनको धोकर अच्छे से मैश करके मैंने चलनी में छान कर उस पानी को इसमें डाला है। बिना इमली के पानी के इसका सांभर का टेस्ट अधूरा होता है फ्रेंड्स। ये इमली का पानी इसमें बहुत ज़रूरी है। और देखिए ये मैंने अब इसमें सांभर मसाला डाल दिया है। पहले मैंने एक चम्मच पहले डाल दिया था सब्जियों में और जो बचा है मैंने वो डाल दिया। आप किसी भी कंपनी का। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैंने ढाई ढाई सौ ग्राम सब्जियाँ ली थी, उन सब में मैंने ये दस रुपये वाला जो पैकेट आता है सांभर मसाले का, कोई से भी मसाले का, सारे मसाले आते हैं सारी सब्जियों के, सब चीज़ों के, तो ये मैंने जो दस रुपये वाला पैकेट आता है फ्रेंड्स वो डाला है इसमें।
कैच कंपनी का है ये। और देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है, क्योंकि जो ये हमारी सांवर है फ्रेंड्स, ठंडी होने के बाद बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, इसलिए हमें उसी के हिसाब से फ्रेंड्स इसको पतला रखना है, बिल्कुल बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है, नहीं तो फिर आपको बाद में सही करनी पड़ेगी। इसलिए हमें पहले से ही बिल्कुल एकदम रेडी करके रखनी होती है कि अगर हमें बाद में भी खानी है तो हमें उसको बाद में सही ना करना करना पड़ना पड़े कि बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी तो फिर पानी डालना पड़ेगा, इसलिए हमें सारी चीज़ें एक साथ रेडी करके रखनी है। ये देखिए हमारी सांभर बनकर रेडी हो चुकी है और ये stuffed इडलियाँ बनकर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल को भी ज़रूर ज़रूर प्रेस प्रेस करें।